हेलो दोस्तों आप देख रहे हो साथ हके इंजिनियर यूट्यूब चैनल दोस्तों जैसे आपको बेस अवरी से इंजिया था वीकेंड के बार का फाइनली वीकेंड के बार एफिसोड लॉंच हो चुका है कलज टीवी पर दोस्तों जहांपर सल्मान संद ने बहुत ही धमाके सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब आपको और जो बाए कंटेस्टेंट अपनी लिए नहीं सब्सक्राइब हुए थे उनसे भी कहा कि आप अपने लिश्टेंट क्यों नहीं ले रहे हो तो दोस्तों कल फिर सल्मान सन्ने सबसे पहले सैफाली जी को सेफ करा तो कहीं न कहीं दोस्तों आपको भी पता है कि जो बिग बॉस में सबसे पहले सेफ होता है उस कंटेस्टेंट के मन में ये जरूर आता है कि मेरे वोट्स और कंटेस्टेंट से ज़ादा थे तो जो दोस्तों ऐसा देखा जाए कि कल के एपिसोड में बहुत बड़े बड़े सेलिविटी भी नॉमिनेट से लेकिन उन्हें सेफ नहीं करा सलमान संदे और सेफाली जी को सेफ करा तो कहीं न कहीं दोस्त अब आगए ये देखने बहुत दिल्चस्प होगा कि सेफाली जी के आसपास कहीं सारे कंटेस्टेंट बन राएंगे ताकि वो अपनी टी आरपी और वोट्स गेंड कर सके और दोस्तों जो कुछ कर नहीं रहे थे सो में उनको भी जगानी की कोशिस की सलमान संदे और हाँ दोस्तों 800 कैलेगी भी बात करी स्थे सलमान संदे जो की पारे शाबरा जी ने बोली थी फिर दोस्तों आगे की बात करें तो घर में लाई जाती है बॉण चेर तो दोस्तों फिर सलमान सर घरवालों से बोलते हैं कि आप आपस में वोटिंग कर गए हैं बताइए कि किसके connection सबसे strong हैं तो फिर दोस्तों सब आपस में वोटिंग करके majority जाती है सैनास गिल को और पारजशावरों को और उनको bond chair पे बिठा दिया जाता है वही पर जब सैनास गिल और पारज़ी कुर्सी पर बैठते हैं तो सैनास हमें बोलती दिखाए दी कि मुझे यह सोगो नहीं जीत रहा मुझे तो बस सलमान सर अपने picture में काम दे लेंगे तो दोस्तों कहीं न कहीं है सैनास गिल का यह attitude देखके और यह behavior देखके समझ नहीं आ रहा कि सैनास गिल इतना low क्यू दीख रही है और इतने motivate क्यों नहीं हो रही है सोजी इतने के लिए फिर दोस्तों हमें आगे देखने को यह मिला कि सलमान सर अजिम रियास को motivate करते हो नजर आये जैसा कि दोस्तों आपको भी पताए कि आजिम रियास में potential तो है लेकिन उन्हें potential सो करने का मौगा नहीं मिला फिर दोस्तों आगे सल्मान सर हेर रिमूवल क्रीम का भी मुद्दा उठाते हैं और बोलते हैं कि आजिम रियाज में बिल्कुल सही किया जो वो चेहर से उठ गए क्योंकि अगर उनकी जगा कोई और भी होता तो वो भी उड़ियाता क्योंकि हेर रिमूवल क्रीम अगर चेहरे पर लगती तो जलन तो होती ही दोस्तों फिर आगे सल्मान सर बात करते हैं डेवुलीना जी के क्यून बनने पर दोस्तों फिस सलमान सर कल दवारा वोटिंग करवाते हैं कि आप किसको चुलना चाहते हैं क्यून बनने के लिए तो दोस्तों कहीड़ कही हमें ये देखने वो मिला जिन लोगों ने पहले ड़ैबूवलीन जी जी को भी वट किया था क्यून बनने के लिए उनके भी वोर्ट्स ट्रेंज हो गए और वैस दू किसी और का नाम लेने लगते जैसा कि दोस्तों फिट घर के कंटेस्टेंट्स ने बोला किसी का नाम सेनास किसी ने बोला तरस महीरा तो महीरा पर सन्मान सान माहीरा से पूचते कि आपने ली श्टेंट कियो ने लिए जबकि आप ते तो इतनी अच्छे साथ वो टास्क परफॉर्म गया था और आप चेयर से गिव अब नही है और नहीं आपने किया वही पर दोस्तों कहीं न कहीं यह बात बिल्कुल सही थी सल्मान सर की क्योंकि डैवली या जी के अलावा भी बहुत सारे कंटेस्टेंट ने घर में जो कि क्यों उनके हगदार थे पर दोस्तों सल्मान सर आते हैं आगे अबू जी पर जहां पर वह अबु जी से बोलते हैं कि आपके स्इमिंग पूल में जाने से हमारा सिल्टर टेंक खराब हो गया स्विमिंग पूल का तो कहीं नहीं होना यह बात बलूल सही बोली क्योंकि स्विमिंग पूल में जाकर गाना काते हैं अमिशा पटेल जी लिए जो कि बहुत ही इनोवेटिव और इंटेस्टिंग और फशनी का तो आगे सलमाद सर्फ बहुत पशनी सा टाक्स लाते हैं जहां पर वह एक किसी कंटेस्टेंट से कोशन बूचते हैं और उस कोशन के ऊपर और अंदे कंटेस्टेंट को एग्रिया डिसएग्रिया होना होता है जिसके सिद्दार दे की बहुत किचाई होती है जहां पर घरवाले या तो एगरी करें या डिस एगरी करें उन पर जरूर कोई न कोई मैटेरियल गर जाता है दोस्तों कहीं न कहीं है उनके लिए शो करने के लिए था कि वह गलत ट्रेक्स पर जा रहे हैं और उन्हें सब्सक्राइब जाने के लिए यह सब कुछ सन्मासन ने किया जहां तक ऐसा हम को दीगा फिर दोस्तों बात आती है कॉलर आफ दा वीक की जहां पर कॉलर आफ दा वीक सीधे ही डेवलीना जी से बोलते हैं कि आप यह बहुँआउ का खेल छोड़ी है और अपनी रियल साइट करती है तो कहीं ना कहीं देखनें पर ऐसे लग रहा है कि सैलिध्विटीपीस अपनी रियल साइट पूरी तरीकے झाल झाल झाल